श्योपुर कलेक्टर संजय कुमार जी का सख्त संदेश, भ्रष्टाचारियों को बख्शा नहीं जाएगा। श्योपुर कलेक्टर संजय कुमार ने जब से जिले की कमान संभाली है, कई विभागों के कारनामे उजागर होने लगे हैं। अभी हाल ही में करहाल तहसील में शासकीय भूमि का हेरफेर उजागर हुआ था, जिसमें पटवारी को सस्पेंड कर विभागीय जांच जारी कर दी है। उसके तुरंत बाद ही बाढ़ में मुख्यमंत्री राहत राशि गबन का मामला सामने आ गया है। दोषियों पर कार्यवाही की जा रही है। गरीबों से धोखाधड़ी कर उनके बैंकों से पैसे निकालने वाले चिन्हित किए जा रहे हैं। जल्द ही बड़ा एक्शन होने वाला है। पंचायतों में भ्रष्टाचार की बहुत शिकायतें आ रही हैं। जांच दल गठित होने वाला है। कोई भी कर्मचारी या अधिकारी दोषी पाया जाएगा, उस पर कड़ी कानूनी कार्यवाही की जाएगी। संबल योजना के तहत जो भी गड़बड़ी मिलेगी उसे बख्शा नहीं जाएगा। तीसरी आंख के प्रश्न पर भी उन्होंने कहा कि ये हमने सूचना प्राप्त करने के लिए एक माध्यम बनाया है, हम मॉनिटर कर रहे हैं। जो सही जानकारी नहीं देगा वह किसी और को ये जिम्मेदारी दी जाएगी। और भी सभी विभागों के लिए मेरा कड़ा संदेश है को शासन के योजनाओं का सही तरह से क्रियान्वयन समय सीमा के भीतर किया जाए। यदि गड़बड़ी पाई गई तो कार्यवाही के लिए तैयार रहें।
आज हम मौजूद हैं श्योपुर में। कलेक्टर श्री संजय कुमार जी हमारे साथ हैं। कलेक्टर साहब के बारे में बताएं तो जब से सर ने दो माह पहले यहाँ ज्वाइनिंग ली है, तब से कई नवाचार श्योपुर जिले में देखने को मिले हैं। सीएम हेल्पलाइन जिसे प्रदेश भर में जाना जाता था, श्योपुर जिले में डीएम हेल्पलाइन को अब सब लोग जानते हैं। सर की दरिया दिली की अगर बात की जाए तो इतनी है जो आप हर जो मंगलवार को जन सुनवाई होती है उसमें देख सकते हैं कि सर कितने ऐसे लोग हैं जिनकी दूसरे तरीके से मदद कर देते हैं जिन्होंने कभी अपनी मदद नहीं मिली थी। लगातार ऐसी जांचें जो ठंडे बस्तों में पड़ी थी, सर के आने के बाद से ही अपने अंतिम मुकाम पर आ गई है। कई दोषियों पर सर के द्वारा लगातार कार्रवाई की जा रही है, बैंक संबंधी हो, राजस्व संबंधी हो, कुछ भी हो। एक फेसबुक पेज कलेक्टर साहब का हुआ करता था जिसके अब इतने फॉलोअर बढ़ गए हैं सर के आने से कि रोज़ वो एक कलेक्टेड पेज पर देखते हैं कि सर ने आज क्या आ, काम यहाँ पे किया है। जी सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है सर।
धन्यवाद।
सर कुछ प्रश्न है सर जनता के जो हम आपसे जानना चाहते हैं सर। जैसे आपके आने के बाद सर प्रशासन तो अलर्ट मोड पे आ ही गया है। जनपद संबंधी सर कुछ कराल ब्लॉक में समस्याएं हैं, जैसे कि सर संबल योजना के पैसे किसी अन्य के खातों में डाले जा रहे हैं, नरेगा के काम सर मशीनों के द्वारा कराए जा रहे हैं, पीएम आवास सर जो अनमेरिड लोग हैं उन्हें दिए जा रहे हैं, गवर्नमेंट में जो कार्य कर रहे हैं उन्हें दिए जा रहे हैं। सर ऐसे लोगों पे सर आप अपनी क्या कार्रवाई सुनिश्चित करेंगे?
धीरे धीरे इशूज़ मेरे सामने आते जा रहे हैं और इशूज़ की गंभीरता को ध्यान में रखते हुए मैं उसमें जो भी सख्त से सख्त कार्रवाई है वो आ, मैं ले रहा हूँ। और ये बात सही है कि काफ़ी करेक्शंस की ज़रूरत है और अलग अलग विभागों से संबंधित ख़ास तौर से ऐसे मुद्दे जो आम लोगों की ज़िंदगी को प्रभावित करता है, गांव के लोगों की ज़िंदगी को प्रभावित करता है, आदिवासी क्षेत्रों में ग्रामीण लोगों का, गरीब लोगों की ज़िंदगी को प्रभावित करता है, उसमें ख़ास तौर से हमारी निगाह जो हमारे सरकारी लोग जो सर्विसेज डिलीवर करते हैं आ, उनके काम पे। आ, मेरी कसौटी ये है, मेरी चुनौती ये है कि आ, जो सारे सरकारी लोग हैं वो अपना काम न केवल समय पे करें बल्कि लोगों के सहूलियत से करें, अर्थात बिना किसी परेशानी के मिल जाए, उसमें कोई लेन देन पैसे वगैरह की बात ना हो और लोग कंफर्टेबल रहें हमारे बारे में। अल्टीमेटली हम लोग सभी लोक सेवक हैं।
सर क्योस्क संबंधी सर आपके द्वारा जांचें बैठा ली गई हैं, जांचें जाँच की टीम काम भी कर रही है सर। कुछ सर क्योस्क वाले ये कह रहे हैं कि हम तो ईमानदारी से कार्य कर रहे हैं, उनमें से भी सर एक डर का माहौल इसके प्रति आया है कि मोबाइल नेटवर्किंग वाले तो करते ही हैं फर्जीवाड़ा, हम तो सही कर रहे हैं। सर ऐसे लोगों के लिए सर आपका क्या कहना है?
जो सही लोग हैं उनको कभी डरने की आवश्यकता होती नहीं है, सांच को क्या आँच। लेकिन ये बात सही है कि डिजिटल पेमेंट के जो सहूलियत है, जो भारत सरकार की, madhya pradesh सरकार की प्राथमिकता है, लोगों के डोर स्टेप पे, उनके घरों पे ही पेमेंट की सहूलियत मिले इसके लिए, लेकिन लोग दुरुपयोग कर रहे हैं हमारे डिजिटल इलिटरेसी का फ़ायदा उठा करके। ख़ासतौर से अब हमारे गांव में ऐसे लोग हैं जो हिंदी नहीं समझते, उनके लिए हिंदी भी इंग्लिश जैसा है। इंग्लिश तो इंग्लिश है ही, हिंदी शुद्ध हिंदी जिसमें हम लोग बात कर रहे हैं उसको भी लोग वो लोकल सहारिया अपने लैंग्वेज में बात करते हैं। जो शेष श्योपुर के लोग हैं वो हड़ौती में बात करते हैं, वो कभी ज़िंदगी में हिंदी नहीं बात की। अब उसको चीट करना जो है वो बड़ा आसान है और लोग कर रहे हैं, और ये हमारे लिए चुनौती है। और ऐसे जितने भी फर्जीवाड़ा लोग हैं उनको बिल्कुल डरने की ज़रूरत है। और हमारा ज़िला छोड़ दें वो, अदरवाइज़ तो मैं उनको बंद कर दूंगा। मैं उसके लिए दो चीज़ें कर रहा हूँ। एक, गांव के लोगों में अवेयरनेस भी कर रहा हूँ कि उनको बता रहा हूँ कि देखो जी, इस प्रकार के फर्जीवाड़े वाले लोग जो है मोटरसाइकिल लेके, बैकपैक लेकर के, लैपटॉप से जो है वो आपके अकाउंट के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, सावधान रहें और अपने धनराशि का की सुरक्षा करें। हमें थोड़ा सा कष्ट होगा, हम बैंक के काउंटर तक जा कर के अपने अकाउंट को हैंडल करेंगे। ये जो प्रॉपर कियोस्क है, बैंकों के बीसीज है, इंडिया पोस्ट बैंक के जो काउंटर्स है वहाँ से करेंगे। लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग आ गए हैं जो सीधे जो है वो एक मशीन रखा हुआ है जिसमें अंगूठे के माध्यम से उनके अकाउंट को एक्सेस कर लेते हैं और उससे कितना पैसा निकाला उनको पता नहीं चलता। कई बार तो ये करते हैं, अंगूठा लगवा लिया और उससे पैसा डेबिट भी कर लिया और उसको बोलते हैं कि तुम्हारे अकाउंट में पैसा नहीं आया, आएगा तो दे देंगे। तरह तरह के फर्जीवाड़े हैं। मैं ऐसे सारे फर्जीवाड़े लोगों को एकदम एक किनारे से लाइन लगा रहा हूँ। फिनो बैंक के लोग हैं, उनके लोग आए थे, इनके हायर अप्स जो मुंबई से आने वाले हैं उनको भी मैंने टाइम दिया है, वो आकर के अपनी पूरी व्यवस्था ठीक कर लें, अदरवाइज़ हमारा ज़िला छोड़ दें। ये फर्जीवाड़ा नहीं चलेगा यहाँ पे। लोगों का हित जो है वो हमारा सर्वोपरि प्राथमिकता है। अगर ये हम नहीं कर सके तो हमारा यहाँ पे इन पदों पे रहना बेकार है।
सर राजस्व संबंधी सर दो तीन दिन से लगातार सर आपके द्वारा कार्रवाई की गई है। फर्जी पट्टे के पटवारी को भी सर दोषी कर, करार दिया गया है। कुछ गबन की राशि सर वापस जमा करा ली गई है, बाढ़ राहत राशि। इस पर सर लोगों का कहना है कि सर एफआईआर भी इन लोगों पर होगी क्या सर, इन पटवारियों पर जिन्होंने राशि जमा कराई है?
राशि जमा करने के लिए तो मैंने किसी को नहीं बोला है। अगर कोई डर के खुद ही कर रहा है तो वो उसकी मर्जी, अच्छा है सरकार का पैसा कुछ वापस आ जाए। परंतु ये सही है कि जिसने जो भी अपराध किया है उसकी सज़ा मिलेगी, विभागीय भी मिलेगी और क्रिमिनल जो कार्रवाई हुआ है उसमें क्रिमिनल एक्शंस भी उनके खिलाफ होंगी, निश्चित तौर से होगी। अगर अपराधी किया तो एफआईआर होगी, हंड्रेड परसेंट होगी। डिपेंडिंग है कि किसका क्वांटम नाम जितने लोगों का है उसमें जज करेंगे। कई बार एक आध एंट्री जो है वो अगर आप सौ लोगों के खाते में डाल रहे हो तो एक आध खाता कई बार हो सकता है। हाँ, वो ह्यूमन एरर से जो चीज़ें होगी उसके लिए मैं किसी को पनिश नहीं करूँगा। जो काम करने वाले हैं उन्हीं से गलतियाँ होती है, लेकिन जो जानबूझ के षड्यंत्रपूर्वक गलती किया है वो कभी ना बच पाएगा।
सर आपने राशन माफियाओं के खिलाफ भी लगाम कसी है ज़िले में। कराल ब्लॉक में सर तमाम ऐसे राशन माफिया सक्रिय हैं जो सर चावल की कालो कालाबाजारी कर रही है। आदिवासियों को पैसे दे दिए जाते हैं कुछ जो भी देते हो थोड़े बहुत, और चावल को सर वो ब्लैक कर देते हैं सर। राशन माफियाओं के लिए सर क्या आप एक्शन लेंगे?
आ, दो एफआईआर तो हम करा चुके हैं इसमें अभी, और जैसे भी सूचना मिलेगी, बल्कि मैं सारे ग्रामवासियों से और फिर ऐसे प्रबुद्ध नागरिकों से जो सजग हैं, सचेत हैं, उनसे आग्रह करता हूं कि अगर आपको इस प्रकार की सूचना कहीं से भी मिलती है कि इस प्रकार के काला बाजार में कोई इन्वॉल्व है तो कृपा करके मुझे सूचना दे दें, फिर से इस काम मेरे पे छोड़ दें।
एक सर टोल टैक्स के नाम पर सर लगातार टैक्स तो वसूले जा रहे हैं। जैसे ही सर घाटी में जो लंबा जाम लगता है सर, आपके कार्यकाल में भी एक दो बार लग चुके हैं, उन पर सर ना क्रेनें हैं ना कोई टूचन गाड़ियाँ हैं सर, टोल बराबर गाड़ियों से लेते हैं सर, सुविधाएं बिल्कुल नहीं देते हैं। हमारे द्वारा जब प्रश्न पूछा जाता है तो सर कहते हैं कि वो तो आप श्योपुर जाके बात कीजिए सर। ऐसे लोगों का सर क्या करें?
देखेंगे, मैंने इस पर कोई वर्कआउट अभी तक किया नहीं, आपने बताया है तो इसको मैं टेकअप करूँगा।
कृषि विभाग संबंधी समस्या है सर, मुख्यमंत्री जी जो किसानों के लिए पंप, जिंक, फॉस्फेट जो भी रसायन आते हैं वो फ्री आते हैं किसानों के लिए देने के लिए। कराल में सर ये विशेषकर ये समस्या है हम पे, उनके विजुअल्स भी हैं कि उन्हें सर पैसों में कालाबाजारी उनकी की जाती है, दुकानदारों को सर वो माल बेच दिया जाता है और जानकारी लेने बताते हैं कि माल कुछ आया ही नहीं है।
अभी तक ऐसी कोई शिकायत नहीं आई, आप बता रहे हैं तो निश्चित तौर से कुछ बात होगी तो मैं आपसे और डिटेल ले लूँगा और निश्चित तौर से ऐसे लोगों को मैं सिस्टम से बाहर करूँगा और आवश्यकता होगी अगर उन्होंने क्रिमिनल एक्ट किया हुआ है तो उनकी जो भी विभागीय कार्रवाई होगी, सस्पेंड करना, बर्खास्त करना है, जेल भेजना है तो सब कर देंगे।
सर आपने एक नवाचार जिले में किया सर, आते ही एक तीसरी आंख की पदस्थी सर आपने की। कुछ जनपद पंचायत ग्राम पंचायतों के लोग ये कह रहे हैं कि ये कुछ लोग जो तीसरी आंख बनाए गए हैं वो सर उन्हीं के लोग हैं, पंचायत में जो लोग कार्य कर रहे हैं उन्हीं के लोग हैं। ऐसे लोगों के लिए सर क्या आपके पास ऐसी कोई जानकारी आई सर?
हाँ, मतलब ये है कि हमको समझ में आ जाएगा कि कौन सा बंदा एक्टिव है, कौन सा इनएक्टिव है। अगर भाई किसी का बंदा कोई है और जानबूझ के इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा है तो हमको समझ में आ जाएगा इन्फॉर्मेशन नहीं आ रहा है तो उसको चेंज कर देंगे।
और अगर किसी के बारे में कोई एक्यूरेट जानकारी देगा कि किसी सरपंच ने या सचिव ने अपना ही आदमी उसमें नॉमिनेट किया हुआ है तो फिर उसको चेंज कर देंगे, ये कोई बड़ी बात नहीं है। और तीसरी आंख जस्ट हमने इंफॉर्मेशन गैदरिंग का एक मैकेनिज्म लिया है जिसमें हर गांव में, हर ग्राम पंचायत में एक बंदे को इसमें शामिल किया हुआ है और उसका व्हाट्सएप ग्रुप बनाया हुआ। उनसे कहा हुआ है कि तुम्हारे गांव में आंगनबाड़ी, स्कूल, राशन की दुकान, पटवारी, सचिव, पंचायत, एएनएम आदि से संबंधित कोई भी दिक्कत है, इवन डिजिटल पेमेंट से संबंधित कोई भी आपको लगता है कि यहाँ पे ये गड़बड़ है, तो आप हमको फ़ोटो भेज दो, वीडियो भेज दो, कुछ लिख के भेज दो, तो वो इन्फॉर्मेशन गैदरिंग आ जाएगा, तो फिर हम उसको करेक्शन करेंगे। तो कुल मिला करके लोगों को सशक्त करने के लिए ये एक माध्यम है और इसको धीरे धीरे बिल्ड करेंगे। अच्छे लोग धीरे धीरे जुड़ते चले जाएंगे, जो ख़राब लोग हैं उनको सिस्टम से बाहर करें।
सर, एक महिला बाल विकास की समस्या है सर ज़िले में ज़्यादा और काफ़ी लंबी समस्या है सर। पोषण के कुपोषण मिटाने के लिए मुख्यमंत्री जो पोषण आहार भेजते हैं सर, उसकी भी महिला बाल विकास के उच्च अधिकारी उसकी भी कालाबाजारी कर देते हैं सर। पत्रकारों द्वारा कई बार प्रकाशित किया गया सर, लेकिन पूर्व में जो भी अधिकारी रहे उन्होंने उन पर कार्रवाई नहीं की। सर एक आस आप पर है सर, इन लोगों पर सर क्या लगाम कसी जाएगी?
अभी तक तो कोई जानकारी पिछले दो महीने में मेरे सामने नहीं आएगी, तो बिल्कुल सख्त, ये बहुत ही गंभीर बात है, क्योंकि ऑलरेडी श्योपुर जो है वो कुपोषण के लिए जाना जाता है। फॉर्चुनेटली अभी स्थिति थोड़ी अच्छी है और हम उस दिशा में कोशिश भी कर रहे हैं कि जो कुपोषण का कलंक है वो मिटे और उसके लिए जो चीज़ें आ रही है बाहर से रिसोर्स के तौर पे गवर्नमेंट से, अगर उसमें कोई खयानत करेगा तो निश्चित तौर से कार्रवाई करनी पड़ेगी उनके खिलाफ।
सर आपके आने से जनता में सर एक आस तो जागी है, ये बात तो हम भी देख रहे हैं सर, पब्लिक के बीच रहते हैं कि लोगों में ये आस जागी है कि अब सरकार के काम सही तरीके से विभाग सारे करेंगे। एक सर भ्रष्टाचारी का कलंक भी सर लगातार विभागों पर लगा हुआ है सर, क्योंकि लोग कहते हैं कि बिना पैसे के हमारा बीपीएल नहीं बनेगा, बिना पैसे की यानी सर जो भी योजनाएं नहीं होंगी, ये भ्रष्टाचारी का कलंक सर कैसे मिटाओगे आप सर यहाँ से?
देखिए जी, ये जो बात आपने कही है तो बहुत बड़ी है, लेकिन लड़ाई चल रही है, संघर्ष है और लड़ेंगे इसके खिलाफ। और कुल मिलाकर के आम आदमी जो है गांव में, उसके जीवन को आसान बनाना है और इसके लिए सरकारी सिस्टम से जो सुविधाएं, जो सेवाएं उनको दी जानी है, जो लोग हैं देने वाले अलग-अलग विभागों के, उनको मैं थोड़ा सा टाइट कर रहा हूँ और कोशिश कर रहे हैं कि वो समय पे दें और सुविधा से दें। आ, दूसरा कोशिश हम ये कर रहे हैं कि आ, जो जन सुनवाई है, जो लोग अक्सर आ जाते हैं, यहाँ भी देखा मैंने कि बहुत लोग आते हैं, बहुत लोग आते हैं का मतलब है रूट लेवल पे उनको जो डिलीवरी होनी चाहिए आ, वो उतना अच्छा नहीं है। तभी तो वो, क्योंकि कलेक्ट्रेट आने वाले यहाँ जन सुनवाई केवल मंगलवार को नहीं, मंगलवार को तीन सौ, साढ़े तीन सौ लोग आ जाते हैं, ये बहुत ही अलार्मिंग है। और इसके अलावा रोज़ ही लोग आते हैं। एक दिन तो अभी दो दिन पहले मैं एक मीटिंग में व्यस्त था तो दस बजे रात तक लोग रुके रहे। वो एक बैंक का मीटिंग चल रहा था, दस दस बज गया मुझे, मैं बाहर निकला तो कम से कम पंद्रह बीस लोग इंतज़ार करते रहे। तो ये अलार्मिंग है हमारे लिए और मैं इन चीज़ों को डील करने के लिए एक तरफा गाँव में जो सेवाएँ हैं उसको भी टाइट कर रहा हूँ ताकि लोगों की समस्या वहीं नहीं पड़ जाए, यहाँ क्यों आए। और इवन ब्लॉक लेवल अधिकारियों को टाइट कर रहा हूँ और सबको पाबंद भी कर रहा हूँ कि अगर तुम्हारे तरफ से कोई बंदा आता है और लगता है कि ये आपको देखा जाना चाहिए था लेकिन आपने नहीं देखा और मेरे पास आया, तो फिर हम उनके, उनको भी पाबंद करके उनके खिलाफ भी कार्रवाई करेंगे। क्योंकि हर आदमी कलेक्ट्रेट आए, काफ़ी पैसा लगता है, लोग भूखे प्यासे, ये ज़िला जो है वो डेढ़ डेढ़ सौ किलोमीटर दूर गांव बसे हुए हैं, वहाँ से आदमी सुबह चलता है, रात के सुबह के चार बजे पाँच बजे चलता है और फिर जो है वो यहाँ पे बारह बजे पहुँचता है, फिर दो तीन चार मिनट की मुलाकात करके और फिर यहाँ से रवाना होता है। ये बहुत ही हॉरेबल है मेरे लिए, मैं, मैं सोच के ही वो हो जाता हूँ कि, और मैं बहुत चिंतित हूँ इस बारे में। बट ये कोशिश अभी कर रहे हैं कि जो लोग हमारे पास यहाँ आते हैं उनको सुना जाए और न केवल सुना जाए बल्कि उसको क्लिनिकली सुनने का कोशिश करता हूँ। जैसे एक डॉक्टर एक मरीज़ को देखता है, डायग्नोस करने का कोशिश करता है, क्योंकि लोग, कई लोग तो ऐसे हैं जिनको ये भी नहीं पता कि अपनी समस्या बताएं कैसे, वो हिंदी नहीं जानते, वो अपनी भाषा में बोलते हैं मैं नहीं समझ जानते, वो अपनी भाषा में बोलते हैं मैं नहीं समझ पाता, लेकिन आ, दूसरे लोगों के माध्यम से कोशिश करता हूँ उनकी समस्या को जाने, और जो अपेक्षा करके आते हैं कई बार हम उससे ज़्यादा भी दे देते हैं क्योंकि उनको पता भी नहीं है कि क्या मांगे वो, तो उनको केवल अपनी प्रॉब्लम पता है, सॉल्यूशन तो मुझे पता है। तो कोशिश कर रहे हैं बेस्ट देने का और कोशिश कर रहे हैं कि शासन और प्रशासन, जिला प्रशासन और राज्य शासन के लिए लोगों के मन में एक भरोसा का वातावरण बने।
सर एक पंचायत संबंधी भी गंभीर समस्या है सर, जैसे हम आपको बताना चाहें सर, कार एक तो सर चार गुना एस्टीमेट बना के कार ना करते हुए सर पूरी राशि का आहरण किया जा रहा है, जिसमें सर जो पंचायत इंस्पेक्टर हैं, उपयंत्री हैं, उनकी भी सर उसमें वर्किंग जो भी होता है उनका वो लगा हुआ है सर। ऐसे लोग सर कैसे ये स्कैम कर रहे हैं सर, इसमें क्या सर वरिष्ठ अधिकारियों की भूमिका नहीं है सर इसमें?
निश्चित तौर से ये बातें आई है मेरे दिमाग में और हमने इसको टाइट करना चालू कर दिया है और एक दो कार्रवाई, बहुत ही सख्त कार्रवाई शीघ्र करने वाले हैं। थोड़ा सा अभी उसको गैदर कर रहे हैं क्योंकि इसमें नीचे इस प्रकार से मिलीभगत है और समस्या तो है, और चूँकि उसमें सारे लोग शामिल हैं, जिसमें सुपरवाइजिंग लोग भी शामिल हैं और रूट लेवल जो लोग हैं वो भी शामिल हैं, तो थोड़ा सा उसको खुदाई में थोड़ा टाइम लग रहा है। एक बार जैसे ही हमारे पास कुछ पुख्ता चीज़ें आ गई तो इसमें चाहे वो वरिष्ठ स्तर का अधिकारी हो या फिर ग्राम पंचायत स्तर का अधिकारी हो, उनके खिलाफ हम न केवल कार्रवाई करेंगे, आवश्यकता पड़ेगी तो गवर्नमेंट को प्रस्तावित भी करेंगे। और कोशिश अभी ये आप पता भी है कि ग्राम पंचायत में लोग काफ़ी परेशान हैं हमारे सख्ती से। कल ही काफ़ी सरपंच लोग आ गए थे। मैंने बार बार अलग अलग माध्यमों से उनको सजग भी किया, सचेत भी किया है कि भाई ये जो चीज़ें हैं, जो आपके काम करने का ऐसा तरीका है जिसमें शासन के पैसे का दुरुपयोग हो और उस पैसे से समुचित चीज़ वहाँ क्रिएट ना हो, परिसंपत्ति क्रिएट ना हो, लोगों को उसकी सहूलियत ना मिले, तो आप सावधान हो जाओ, हम आपके खिलाफ कार्रवाई कर देंगे। कई तो भूतपूर्व सरपंच हैं, उन्होंने जो खयानत किया उसका भी हिसाब कर देंगे। टास्क बड़ा है, बट धीरे धीरे करेक्ट करेंगे।
का भी ऐलान होने वाला है, क्या संदेश है सर जिले वासियों के लिए? आप चुनाव संबंधी क्या कहना चाहते हैं?
चुनाव के बारे में मैं इतना ही कहना चाहूँगा कि स्वतंत्र, निष्पक्ष और शांतिपूर्वक मतदान लक्ष्य होगा और उसके लिए चुनाव आयोग की ओर से सारी तैयारियाँ चल रही है और अभी हम लोगों की मीटिंग और ट्रेनिंग आदि सब हो गई है। सारे रिसोर्सेस जो साधन है वो हम लोगों ने जुटा लिए हैं और पूरी तरह से जिला तैयार है दोनों विधानसभा में चुनाव के लिए। लोग आश्वस्त रहें। लक्ष्य हमारा यही है कि कोई भी परिवार, कोई भी व्यक्ति, कोई भी गांव, टोला, पाड़ा, मंजिला ऐसा ना हो जो किसी के दबाव में अपने मन का वोट न करे या वोट करे ही नहीं। ये हमारे लिए निश्चित तौर से एक चुनौती भी है। हालांकि इस ज़िले में इतिहास शांतिपूर्वक मतदान का रहा है तो आ, कोई आ, उस प्रकार का की चुनौती नहीं है, लेकिन फिर भी आ, हर चुनाव अपने आप में महत्वपूर्ण है और उसको हम चुनौती के तौर पे ही लेते हैं। इस बार हम लोग वोटर्स टर्नआउट को पे काफ़ी ध्यान दे रहे हैं और इसके लिए अभी मतदाता सूची को बहुत अच्छा करेक्ट किया है। कोशिश किया है कि इसमें एक भी मतदाता जो उस गांव में नहीं रहता, किसी कारण से उसकी डेथ हो गई है या उसकी शिफ्टिंग हो गई है, तो वो उसमें ना रहे, उसको हटा दिया जाए। और साथ में अगर कोई अठारह वर्ष या उससे ऊपर उम्र का बंदा है, उसकी आयु हो गई है, तो उसका नाम जोड़ लिया जाए। तो बहुत ही करेक्ट मतदाता सूची बनाया है। अभी भी अवसर है, जो लोग छूट गए हैं, अभी एसएसआर हुआ है, अभी भी अगर कोई छूट गया है तो अपना मतदाता सूची में नाम देख ले। अगर बीएलओ आपके गांव में है, बीएलओ से संपर्क करके और देख लें कि आपका नाम जोड़ दिया गया है, जुड़ा हुआ है, और नहीं जुड़ा हुआ है तो अब भी जो जुड़वा सकते हैं। चुनाव की घोषणा होने के थोड़े दिन आगे तक जुड़वा सकते हैं। तो सबसे अपील करूंगा कि नाम जुड़वा लें और अधिक से अधिक वोट करें।
वोटर्स टर्नआउट ज़िले का अच्छा रहा है, वैसे भी 78 परसेंट लोगों ने पिछली बार विधानसभा में वोट दिया है। इस बार हम लोगों ने लक्ष्य रखा है कि ज़िले का वोटिंग परसेंटेज 85 परसेंट हो जाए, जो बहुत ही अच्छा कहलाता है, क्योंकि स्टेट का जो लास्ट एवरेज है वो 75 परसेंट का है और हम लोग 85 78 तो ऑलरेडी है 85 ले जाने की कोशिश कर रहे हैं। ये भी कोशिश कर रहे हैं, ये एक नया लक्ष्य, एक नया नवाचार चुनाव में भी हम लोगों ने लिया है और वो लक्ष्य ये है कि हम 50 ऐसे बूथ पे काम कर रहे हैं जिसमें हम सेंट परसेंट वोट कराने का लक्ष्य लिया हुआ है कि वहाँ पे जितने भी मतदाता हैं सभी वोट करें। तो उसके लिए भी कुछ चीज़ें जो उन गाँव के वोटर लिस्ट के करेक्शन का प्रोसेस पे ज़्यादा ध्यान दिया है और साथ में अब वहाँ पे स्वीप की एक्टिविटी करेंगे, लोगों से वन टू वन बात करेंगे, वहाँ पे बूथ अवेयरनेस ग्रुप को अच्छा सशक्त करेंगे और कोशिश करेंगे कि वहाँ पे हमारे 50 बूथ पे सेंट परसेंट, शायद ये पूरे देश के इतिहास में शायद पहली बार होगा अगर हम लोग कर सके तो, और बट ये एक महत्वाकांक्षी लक्ष्य लिया है।
हमारे साथ जुड़े थे श्योपुर कलेक्टर संजय कुमार जी, जिन्होंने साफ संदेश दे दिया है सभी विभाग विभाग के कर्मचारी अधिकारियों को ईमानदारी से शासन की योजनाओं का क्रियान्वयन जनता तक सुचारू रूप से जारी रखें, जिसमें समय की भी सीमा हो। निर्वाचन के संबंध में बोले हैं, शांतिपूर्वक चुनाव होगा, चुनाव का लक्ष्य इस बार अधिक है और तमाम सारे नवाचार होने वाले हैं। सर सर आप, आप जो सर जिले में नवाचार करने जा रहे हैं, इसके लिए सर हमारे चैनल की तरफ से सर आपका बहुत बहुत आभार।